नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, नवरात्रि के इस पहले दिन सभी मेरे व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स को नवरात्रि की ढेरों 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 शुभकामनाएं। दोस्तों, आज रविवार है, पुष्य नक्षत्र है, नवरात्रि का सबसे पहला दिन है। आज माता शैलपुत्री स्वरूप की होती है सेवा पूजा। वैसे दोस्तों, नवरात्रि है, रवि पुष्य नक्षत्र है, तो आप जब भी सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं उसमें थोड़ा सा घी अवश्य ही आप ऐड कर लें। ऐसा करने से आपके घर में सुख और समृद्धि का वास होता है। जब आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, गायत्री मंत्र बोलना बिल्कुल भी ना भूलें। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करते हुए घी मिला हुआ जल आप सूर्यदेव को अर्पित करें। दोस्तों, वैसे तो माता के तमाम स्वरूपों की आज के दिन पूजा होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा महाकाली माँ दुर्गा की पूजा होती है, क्योंकि गुप्त नवरात्रि होती ही है तंत्र मंत्र सिद्ध करने के लिए। दोस्तों, इस दिन, आज पहले दिन आप माता रानी के सामने एक कटोरी में घी अवश्य ही रखें प्रसाद के रूप में। पूजा पूरी हो जाने के बाद उस घी का उपयोग आप अपने उस डिब्बे में यूज़ कर लें कर लें जिसमें आप खाने का घी रखते हैं। उस डिब्बे में थोड़ा सा घी डाल लें और बाकी का घी आप उस डिब्बे में डालें जो घी आप पूजा पाठ के लिए यूज़ करते हैं। इस तरीके से यदि आप घी का यूज़ करते हैं तो आपके घर की सुख समृद्धि बढ़ती रहती है। पहले दिन दोस्तों आपको लाल रंग के कपड़े धारण करने हैं। यदि सारे कपड़े लाल रंग के आप धारण ना कर सके तो कोई भी एक कपड़ा लाल रंग का आप अवश्य ही धारण करें। लाल रंग साहस, उत्साह और शक्ति का प्रेरक है। महाकाली माँ दुर्गा, माँ बहुचर माँ का पसंद का कलर है, तो आप पहले दिन इस कलर का कपड़ा अवश्य ही पहने। सोने से पहले दोस्तों इस शब्द को बोलना बिल्कुल भी ना भूलें। इस मंत्र को जो मैं आपको बताती हूँ, इसको बोलने मात्र से आपके शत्रु शत्रुओं की शक्ति खत्म हो जाती है। आपका आपकी शारीरिक स्थिति अच्छी होती है, आपकी मानसिक स्थिति अच्छी होती है, आपकी इकोनॉमिकल जो पोजीशन है वो भी बहुत अच्छी हो जाती है। मंत्र दोस्तों आप बड़े ध्यान से सुन लें जो मैं आपको बता रही हूँ। काली काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्व दुख हरे देवी महाकाली नमोस्तुते। तीन बार आपको इस मंत्र को बोलना है, उसके बाद ही आपको सोना है। ठीक है, यह छोटा सा उपाय है जो आपको नवरात्रि के पहले दिन करना है। दोस्तों, नवरात्रि के बाकी के तमाम दिनों में मैं दूसरे उपाय लेकर के आती रहूँगी, तो आप इंतजार करना बिल्कुल भी ना भूलें, इंतजार करते रहें। और जो उपाय मैं आपको बताती हूँ उन्हें भी आप अवश्य ही फॉलो करें। बहुत छोटे छोटे से उपाय लेकर के आ रही हूँ आपके लिए इस नवरात्रि में, तो करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।